स्वागत है आपका नई धारा रेडियो की एक और पॉड़कास शंकला में यह शंकला नई धारा के संस्थापक श्री उदैराज सिंग जी के साहित्य को समर्पित है इस पॉड़कास में आप सुनेंगे उदैराज जी द्वारा लिखी कहानिया, संस्मरन वलेक सुनना न भूले, नई धारा रेडियो पर न्याय मूर्ती श्री तारकेश्वर नाथ श्री तारकेश्वर नाथ भूदपूर्व न्याय मूर्ती पटना उच न्यायाले को मैं जब भी याद करता हूँ तो मेरा जी घबरा उठता है कि प्रतिभा और इमानदारी का यह मेल जोल आज दुरलब हो गया है तारकेश्वर बाबू बिहार के नामी गिरामी महादिवक्ता महावीर प्रसाद के भांजे थे उन्होंने महावीर बाबू से वकालत की ट्रेनिंग ली वे दोनों प्रतिभा के ऐसे धनी थे कि एक दूसरे के पूरक बने तारकेश्वर बाबू एक इमानदार व्यक्ति, आध्यात्मेक पुरुष तथा समवेदनशील मानव पहले थे एक महान विधिवेत्ता पीछे एक नहीं अनेक बार मैंने देखा कि धोती कुर्ता पहने, दुपली टोपी लगाए श्री अयोध्या किलाधीश, श्री सीता शरण जी का घंटों खड़े-खड़े प्रवचन सुन रहे हैं और लगता यही था कि वे अपने को भूल गए हैं जब ध्यान से तूटते तो मुझे बगल में खड़ा देखकर मुस्कुराते, अपनी गाड़ी पर बैठ जाते कभी-कभी उन्हें पटना स्टेशन के हनुमान मंदिर में भी भक्तों की अपार भीड में हाथ जोड़े, दर्शन के लिए घंटों खड़े मैंने देखा था जजी का ताम-जाम उस समय उनके साथ नहीं था एक आम आदमी की तरहां वे भगवान की दर्बार में जाते और उसी तरहां वापस हो जाते और मैंने ये भी देखा कि भारतिय नृतिक अला मंदिर में वे एक महती सभा को संबोधित कर रहे हैं और उनकी बातों में ऐसी इमानदारी जलकती के सभी उनसे आकरशित हो उटते थे तारकेश्वर बाबू जज होने के पहले तक हमारे राज्य के वकील भी थे और मेरे पिता फी स्वरूप उन्हें जो भी दे देते वे सहर्श्विकार कर लेते और अपना बिल तो कभी भेजते ही नहीं थे उनमें इतनी विनम्रता थी के मुझे बराबर हैरत होती थी के न्यायमूर्ती का पद कैसे संभाल सकेंगे पर उनमें ऐसी शमता थी के उस पद की गर्मा को उन्होंने बढ़ाया और वैपद उन्हें पाकर गौरवानवित हुआ उन्हें उस पद के लिए कोई एहंकार न था और ना मोह उनकी स्मृती को मेरा शत्बार नमन इस पॉडकास्ट को सुनने के लिए आपका धन्यवाद हम आशा करते हैं कि हमारी यह प्रस्तुती आपको जरूर पसंद आई होगी अन्यपॉडकास्ट्स विडियो इंटर्व्यूज आदी के लिए नई धारा को सभी सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर फॉलो करें जल्दी आपसे फिर मुलाकात होगी धन्यवाद